हाय एवरीवन, आज देखिए दो रंग में एक बहुत ही प्यारा सा हार्ट पैटर्न लेकर आई हूँ और इस हार्ट पैटर्न से हम एक बहुत ही प्यारा सा थालपोश बनाएंगे जो बहुत ही सुंदर दिखाई देगा और इसे आप Doormat की जगह भी यूज़ कर सकते हैं, थालपोश की जगह भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा हमारा थालपोश बनकर तैयार होगा। और इसके लिए हमने यहाँ पर दो कलर लिए हैं। देखिए ये ग्रीन कलर लिया है और एक कलर हमने ये रेड लिया है। तो यहाँ पर आपको देखिए इस तरह से ये दो कलर लेने हैं। ग्रीन कलर थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे और रेड कलर थोड़ा कम लेंगे। और इसके लिए हमने यहाँ पर देखिए नौ नंबर की नीडल ली है। तो चलिए फ्रेंड्स इस थालपोश को बनाना सीखेंगे और वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इस थालपोश को बनाना सीखेंगे बहुत इजी तरीक़े से। यहाँ पर देखिए हम ग्रीन कलर से फंदे डालेंगे। फंदे देखिए हमें बिल्कुल सिंपल डालने हैं। ये देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो जैसे हमने छः फंदे डाले हम टोटल इसमें बत्तीस फंदे डालेंगे, यानी कि थर्टी टू। तो यहाँ पर देखिए हमने टोटल इसमें बत्तीस फंदे डाले हैं। अब हम देखिए इसको यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। अब पहली सिलाई हम यहाँ पर इसमें उल्टी बुनेंगे और इसको देखिए हम रॉन्ग साइड से शुरू करेंगे। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, एक फंदे को हम बगैर बुना उतारेंगे और यहाँ पर अब हम पूरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। इस थालपोश में हम जितनी भी सिलाइयाँ बनाएंगे वो उल्टी उल्टी बनाएंगे। तो ये पहली सिलाई हमारी उल्टी तरफ से है, इसको हम पूरा देखिए उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए हमने ये सिलाई कंप्लीट कर ली। अब राइट साइड में आ गए हैं तो देखिए ध्यान से देखिएगा। अब हम यहाँ से एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और फिर से हम यहाँ पर फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर ये बत्तीस फंदों में से तीस फंदे बुन लिए और देखिए दो फंदे हम यहाँ पर बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे। अब देखिएगा हमारे पास तीस फंदे हैं। तीस फंदों में से हम यहाँ पर अट्ठाईस फंदे बुनेंगे।
ये देखिए हम लास्ट तक बुनते हुए आए हैं तो इधर भी हम लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। देखिए हमने यहाँ भी दो फंदे छोड़े थे और अब हम इधर भी दो फंदे छोड़ेंगे, सिलाई को यहीं से टर्न कर लेंगे। अब देखिएगा हमने दो फंदे इधर छोड़ दिए, दो फंदे इधर छोड़ दिए, तो हमारे देखिए अट्ठाईस फंदे हैं। अब अट्ठाईस फंदों में से हम यहाँ पर छब्बीस फंदे बुनेंगे। तो देखिए यहाँ तक हमने इन फंदों को बुन लिया। अब फिर से दो फंदे हम यहाँ बगैर बुने छोड़ेंगे और सिलाई को यहीं से टर्न करते हुए फिर से हम लास्ट तक फंदों को बुनेंगे और लास्ट में दो फंदों को छोड़ देंगे, यानी कि दोनों तरफ हमें फंदे छोड़ने हैं। हर सिलाई के आखिर में हमें दोनों तरफ दो दो फंदे छोड़ने हैं। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा आप लोग इस तरह से करते हुए। ये देखिए दो फंदे फिर से छोड़ देंगे, सिलाई को टर्न करेंगे और फिर से यहाँ से हम सिलाई बुनेंगे और लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। ये देखिएगा फिर से हम यहाँ पर दो फंदे छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे। तो इस तरह से हमें देखिए ध्यान दीजिएगा आप लोग, हर बार हमें इधर भी दो फंदे छोड़ने हैं और जब हम इधर आएंगे तो यहाँ भी हमें दो फंदे छोड़ने हैं कि यानी दोनों तरफ हम दो दो फंदे छोड़ते हुए जाएंगे जब तक कि हमारे सारे फंदे नहीं छूट जाते। हम इसी तरह से करेंगे। देखिएगा लास्ट में जब हम दो दो फंदे छोड़ते हुए आए हैं यहाँ पर सेंटर में देखिए हमारे चार फंदे हैं, हम इसमें से दो फंदे बुनेंगे। ये देखिएगा सिलाई को यहीं से टर्न करेंगे, ये देखिए, और इधर साइड में आ जाएंगे हम। तो यहाँ पर देखिए हमारे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह फंदे हैं और इधर भी देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह फंदे हैं। तो अब हमारे बराबर फंदे हो गए हैं। हम यहाँ से अब इस पे देखिए अपना रेड कलर ऐड करेंगे। देखिएगा यहाँ से ये जो सोलह फंदे हैं जो हमारे इधर साइड आ गए हैं, देखिएगा ये सोलह फंदे हम रेड कलर से बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से करते हुए सोलह फंदे बुन लेंगे हम रेड कलर से।
अब देखिएगा, अब इन्हीं सोलह फंदों पर हम हार्ट की शेप बनाएंगे। ये वाले सोलह फंदे हम नहीं बुनेंगे, इन सोलह फंदों पर हमारा वर्क चलेगा। अब देखिएगा यहाँ पर हम एक फंदा बढ़ाएंगे, एक फंदा बढ़ाते हुए हम यहाँ से फंदों को बुनेंगे। देखिएगा इस तरह से करते हुए, और लास्ट में दो फंदे बगैर बुने छोड़ देंगे, देखिए वाले, और यहीं से सिलाई को टर्न करेंगे। अब इधर से जैसे भी फंदे नजर आएंगे ये सारे बुन लेंगे हम। देखिए सिलाई कंप्लीट कर ली हमने। अब यहाँ पर फिर से हम यहाँ पर फंदा बढ़ाएंगे और बाकी के फंदों को बुनेंगे। लास्ट में हमें फिर से दो फंदे छोड़ने हैं। तो देखिए यहाँ पर दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे और इस सिलाई को हम उल्टी को ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। देखिएगा अब फिर से यहाँ पर फंदा बढ़ाएंगे, फंदा बढ़ाते हुए फिर से हम यहाँ पर फंदे बुनेंगे और लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। तो हर बार हमें देखिए यहाँ पर एक फंदा बढ़ाना है और लास्ट में हमें दो फंदे छोड़ देने हैं बगैर बुने। तो यहाँ से ये दो फंदे छोड़ देंगे, सिलाई को टर्न करते हुए पूरी सिलाई को हम यहाँ पर बुन लेंगे उल्टी तरफ से। ये देखिएगा अब फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे, एक फंदा बढ़ाते हुए हम बाकी के फंदों को बुनेंगे। तो टोटल हमें यहाँ पर चार फंदे बढ़ाने हैं। तो हमारा ये देखिए लास्ट फंदा हमने यहाँ पर बढ़ाया इस तरह से करते हुए, और दो फंदे हम यहाँ पर बगैर बुने छोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने टोटल दो दो करते हुए आठ फंदे छोड़ दिए हैं। सिलाई को टर्न करेंगे और यहाँ से पूरी सिलाई को हम उल्टी तरफ से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए हमने एक एक करते हुए चार फंदे यहाँ पर बढ़ा लिए हैं और दो दो करते हुए हमने आठ फंदे यहाँ पर छोड़ दिए हैं। तो देखिए चार फंदे हमने बढ़ाए थे और आठ फंदे हमारे पहले से थे, तो हमारे ये बारह फंदे हैं। अब देखिएगा अब हम फंदों को यहाँ से घटाएंगे तो फंदे को ऐसे सामने लाते हुए दो का एक करेंगे। अब यहाँ से फिर से हम फंदे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करते हुए उल्टी तरफ से हम इन फंदों को बुन लेंगे। ये देखिएगा, फिर से यहाँ पर फंदे को ऐसे सामने लाते हुए दो का एक कर देंगे। अब यहाँ से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे बुन लेंगे, दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे और उल्टी तरफ से इन फंदों को बुन लेंगे। अब देखिएगा, फिर से फंदे को ऐसे सामने लाते हुए दो का एक कर देंगे और यहाँ से अब देखिएगा, एक और दो, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे। सिलाई को टर्न करते हुए हम यहाँ पर ये तीन फंदे बुन लेंगे। अब देखिए हम लास्ट वाला फंदा घटाएंगे, यानी कि तीन फंदे हमने घटा दिए, एक और फंदा घटाएंगे। यहाँ पर फंदे को ऐसे सामने लाते हुए दो का एक करेंगे। ये देखिएगा, अब हमें जितने भी रेड कलर के फंदे हैं हम सारे बुन लेंगे सिलाई में, यानी कि हमने इसमें फंदों को घटाया है एक फंदे को, और इसके बाद हम यहाँ से जितने भी रेड फंदे हैं ये सारे बुनेंगे। जो भी हमने बगैर बुने यहाँ पर छोड़े थे सारे फंदे बुन लेंगे। तो हमारे टोटल यहाँ पर देखिए सोलह फंदे हैं। देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सोलह फंदे हमारे ये हैं, इनको हमने बुन लिया। अब सिलाई को टर्न करेंगे यहीं से, और यहाँ से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को हम बगैर बुना ले लेंगे, बाकी के फंदे हम सारे उल्टे बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बन गया। हमने पहले चार फंदे बढ़ाए, फिर चार फंदे घटाए और उसके बाद सारे फंदे बुन लिए। अब फिर से इसी पैटर्न को हम रिपीट करेंगे। ये देखिएगा, यहाँ से हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे और लास्ट में हमें दो फंदे बगैर बुने छोड़ने हैं। तो जैसे हमने पहले फंदे बढ़ाए थे इसी तरह से हम यहाँ पर पहले हम चार फंदे बढ़ाएंगे और उसके बाद एक एक करते हुए हम चार फंदे घटाएंगे। तो इस पैटर्न को हमें एक बार फिर से रिपीट करना है यहाँ पर, तब हमारा हार्ट पैटर्न बनेगा। तो यहाँ पर देखिए सिलाई को टर्न करते हुए इन फंदों को बुन लेंगे। तो ऐसे ही हमने जैसे यहाँ पर बनाया था, यहाँ पर भी हम चार फंदे बढ़ाएंगे और उसके बाद चार फंदे घटाएंगे। तो ये कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस देखेंगे। अब देखिएगा हमने दो दो करते हुए यहाँ भी ये सारे फंदे छोड़ दिए। अब हम लास्ट का फंदा घटाएंगे। तो देखिए इस सिलाई को ध्यान से देखिएगा, फंदे को ऐसे सामने लाते हुए दो का एक करेंगे। अब जितने भी रेड कलर के फंदे हैं वो हम रेड कलर से बुन लेंगे। जो भी हमने यहाँ पर दो दो करते हुए फंदे छोड़े थे वो सारे फंदे हम रेड कलर से बुनेंगे। देखिए इस तरह से करते हुए।
ये हमने रेड कलर से फंदे बुन लिए। देखिए हमारी इस तरह से हार्ट शेप बन गई है। अब धागे को पीछे करेंगे और ग्रीन कलर के धागे को आगे लाएंगे और यहाँ से देखिए अब हम गैप को भरने के लिए यहाँ से एक फंदा उठा लेंगे, ये देखिएगा, और अगले फंदे के साथ मिलाते हुए दो का एक कर देंगे। ये देखिए हमारा यहाँ पर गैप नहीं आएगा इस तरह से और पत्तियां आपस में जुड़ जाएंगी। अब जितने भी ग्रीन कलर के फंदे हैं जो हमने यहाँ पर छोड़े थे, इन्हें भी हम सब फंदों को बुनेंगे। ये देखिएगा लास्ट तक हमें सारे फंदे बुनने हैं इसमें, जितने भी हमने छोड़े थे। ये ये देखिएगा इस तरह से हमारी ये एक पत्ती कंप्लीट हो गई। देखिए ऐसे अब इन्हीं को रिपीट करते जाएंगे तो देखिए अगली पत्ती हम कैसे स्टार्ट करेंगे, आप ध्यान से देखिएगा। जैसे हमने यहाँ से देखिएगा रॉन्ग साइड से फर्स्ट रो बनाई थी हमने, इसी तरह से अब हम यहाँ भी रॉन्ग साइड से फर्स्ट रो बनाएंगे। तो एक फंदा हम यहाँ पर बगैर बुना उतारेंगे ताकि हमारा सेंटर में होल ज़्यादा बड़ा ना आए। अब हम यहाँ से देखिएगा पूरी सिलाई को हम अब ग्रीन कलर के साथ बुनेंगे, यानी कि अब हम रेड कलर नहीं लगाएंगे। अब हम यहाँ से पूरी सिलाई बिल्कुल फर्स्ट रो की तरह, जैसे हमने फर्स्ट रो बिल्कुल सिंपल बुनी थी, पूरी सिलाई हम यहाँ पर ग्रीन कलर के साथ बनाएंगे। ये देखिएगा जितने भी ये रेड फंदे हैं इन्हें भी हम बुन लेंगे ग्रीन कलर के साथ ही। ये देखिए, तो आप बहुत ध्यान से देखिएगा, ये हमारे बिल्कुल फर्स्ट रो की तरह है। जैसे हमने फर्स्ट रो में कुछ नहीं किया था, पूरी सिलाई को हमने सिंपल बुना था, अगली रो से हमने राइट साइड से अपने डिज़ाइन को स्टार्ट किया था। तो इसी तरह हम यहाँ पर जब अगली पत्ती स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट रो को बिल्कुल हम सिंपल बुनेंगे। ये देखिएगा, अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा हमने अगली पत्ती कैसे स्टार्ट करनी है। मैं आपको एक सिलाई बुनकर दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ से तो हम फंदों को बुनते हुए जाएंगे, जितने भी फंदे हैं हमें इसमें से बत्तीस फंदों में से हमें यहाँ पर तीस फंदे बुनने हैं और लास्ट में हमें दो फंदे बगैर बुने छोड़ने हैं। ये देखिए हमने यहाँ तीस फंदे बुन लिए, लास्ट में दो फंदे हैं, इन्हें बगैर बुना छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे। अब फिर से हम इधर से फंदे बुनते हुए जाएंगे और लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। तो दोनों तरफ हमें दो दो फंदे हुए छोड़ते हुए जाना है। तो इस तरह से हमारी ऐसे ये पत्ती बनकर आएगी। जब लास्ट में हमारे हाफ हाफ फंदे रह जाएंगे तो हम रेड कलर से अपना हार्ट पैटर्न बनाएंगे। तो इसी तरह से हम इसे कंटिन्यू करेंगे और ये कंप्लीट करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको इस तरह से कंप्लीट कर लिया और काफ़ी बड़ा बन गया है ये थालपोश हमारा और बहुत ही प्यारा लग रहा है। देखिए अब हम इसकी सिलाई कर, बंद करेंगे और इसकी सिलाई करना सीखेंगे। तो देखिए जो फंदे ग्रीन कलर से नज़र आएंगे उन्हें तो हम देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर से ही बंद करेंगे और जो रेड कलर के फंदे हैं इन्हें भी हम ग्रीन कलर से बंद करेंगे। यानी कि जितने भी फंदे हैं हम यहाँ पर ये सारे ग्रीन कलर से बंद करेंगे। ये देखिए फंदे हमें बिल्कुल सिंपल बंद करने हैं, दो का एक करते हुए उल्टी तरफ से हम फंदों को बंद करेंगे और ध्यान रखिएगा कि सारे फंदे हमें ग्रीन कलर से ही बंद करने हैं। ये देखिएगा, और यहाँ से हम रेड कलर के धागे को कट कर देंगे और इसको इसी में ज्वाइंट कर देंगे, पक्का कर देंगे यहाँ से। देखिए अब बाकी के जो रेड कलर के फंदे हैं उन्हें भी हम ग्रीन कलर के धागे से यहाँ पर बंद कर देंगे। तो ये सारे फंदे बंद कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने सारे फंदे बंद कर दिए। अब देखिएगा हम इसकी सिलाई कैसे करेंगे। इसको देखिए इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे हम यहाँ पर, ये देखिएगा, और इसकी सिलाई करेंगे हम यहाँ से बिल्कुल फर्स्ट जो हमारा देखिए यहाँ पर आपको ये नज़र आ रहा होगा फंदा, यहाँ से हम इसकी सिलाई करेंगे। ध्यान से देखिएगा आप लोग, ये देखिएगा इधर से पहले हम इसको यहाँ पर पक्का कर लेंगे। मैं धागा थोड़ा सा सिलाई के लिए हमेशा छोड़ देती हूँ, तो यहाँ से इसके साथ जब हम धागे को पहले से छोड़ के रखते हैं तो बहुत सफाई आती है यहाँ पर। ध्यान से देखिएगा आप लोग इधर से। अब हम यहाँ से फंदे को निकाल, सुई को निकालते हुए सॉरी, यहाँ से हम इसकी सिलाई करेंगे। बिल्कुल सिलाई को हमें सफाई के साथ मिलाते हुए करना है, देखिएगा इस तरह से। तो ये पूरा सिल लेते हैं, सिलने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी इसका लुक। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पूरा सिलकर कंप्लीट कर लिया है और बहुत ही प्यारा लगा है बनने के बाद। इसको आप ज़रूर बनाइएगा और सबको पसंद आएगा। ये आप जिसको भी आप इसे गिफ्ट में बना कर देंगे उसको बहुत पसंद आएगा। तो इस तरह से आप इस थालपोश को, door mat को बना सकते हैं बहुत ही इजीली तरीक़े से, और मैंने आपको इसको बहुत ही आसान तरीक़े से समझाने की कोशिश की है। अगर आपको फिर भी कोई मुश्किल होती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा और सुंदर लगता है। और इसके फंदों का हिसाब आपको इस तरह से रखना है कि जोड़े के हिसाब से फंदे रखने हैं, जोड़े के हिसाब से भी इस तरह से फंदे रखने हैं कि वो आपस में बराबर बढ़ जाएं दो दो के हिसाब से। यानी कि यहाँ पर हमने इसे बत्तीस फंदों पर बनाया है, यानी कि थर्टी टू, थर्टी टू को हमने जब हाफ हाफ करके बनाया पैटर्न को तो सोलह फंदे हमारे एक तरफ आए, सोलह एक तरफ आए। तो आपको भी इसी तरह से फंदों का हिसाब रखना है। यानी कि अगर आप इसमें देखिएगा इससे छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा भी बना सकते हैं। जैसे कि आप इसे सोलह फंदों पर भी बना सकते हैं, यानी कि आठ फंदे आपको एक तरफ़ रखने होंगे और आठ फंदे एक तरफ़ रखने होंगे। इसके अलावा आप इसको बीस फंदों पर बना सकते हैं। तो बीस फंदों में आपको दस फंदे इधर रखने होंगे, दस फंदे इधर रखने होंगे। इस तरह से आप इसको छोटा या बड़ा भी बना सकते हैं। तो मैंने बत्तीस फंदों पर बनाया है, आप इसे चालीस फंदों पर भी बना सकते हैं। बीस बीस फंदों के हिसाब से आपको हाफ हाफ पैटर्न रखना होगा। हाफ पैटर्न में पत्ती बनेगी, यानी कि हाफ फंदों में पत्ती बनेगी और हाफ फंदों में हमारा ये हार्ट पैटर्न का डिज़ाइन बनेगा। तो आप बड़ा या छोटा अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा ये हार्ट का थालपोश? आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए थालपोश, एक नए doormat के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.